नमस्कार दोस्तों, taiyari jeet ki चैनल पर सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत स्वागत है। आर ओ आर ओ की सफल तैयारी के बाद अब हमारा चैनल यानी कि taiyari jeet ki अन्य परीक्षाओं की तरफ जो है उन्मुख हो रहा है और आने वाले समय में लगातार रोज़ तीन से चार वीडियोस आपको मिलेंगे रेलवे ग्रुप डी की तैयारी के संदर्भ में। उत्तर प्रदेश PCS LT grade teacher की जो वैकेंसी अभी हाल ही में आई थी उसकी तैयारी विस्तार पूर्वक कराई जाएगी। इसके अलावा जून जुलाई में जो प्रस्तावित परीक्षा है D triple S B teacher की, दिल्ली जो सबॉर्डिनेट की जो परीक्षा है पीआरटी टीजीटी की, उसकी तैयारी कराई जाएगी। इसके अलावा पूरे विस्तार से उत्तर प्रदेश ट्रिपल एस सी युवा विकास दल अधिकारी की जो है तैयारी जो है चैनल द्वारा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जाएगी। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अधिक से अधिक लोग जो हैं आए, चैनल के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये बिल्कुल फ्री है और सभी वीडियोस की पीडीएफ भी आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी। आपसे कभी भी कोई भी चार्ज, डोनेशन किसी भी तरह का किसी भी रूप में कुछ नहीं लिया जाएगा। ये चैनल का वादा आपसे हमेशा था, है और रहेगा। निःशुल्क तैयारी कराई जाएगी, घर बैठे आपकी ऑनलाइन जो है तैयारी हम कराएंगे और बेहतरीन तैयारी कराएंगे। आज के इस वीडियो में जो लोग उत्तर प्रदेश पुलिस 2018 की जो तैयारी कर रहे हैं उस एग्ज़ाम के संदर्भ में PREVIOUS YEARS के प्रश्न पत्र जो है उपलब्ध कराए जा रहे हैं चैनल के द्वारा। इसमें जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चार सेक्शन होंगे आपके UP POLICE के एग्ज़ाम में, हिंदी, सामान्य ज्ञान, संख्यात्मक एवं मानसिकता और जो चौथा भाग है वो तार्किकता पर आधारित होगा। और इसी के संदर्भ में वर्ष 2016 का जो है प्रश्न पत्र उत्तर प्रदेश पुलिस के संदर्भ में जो है आपको उपलब्ध कराया जा रहा है। इस पूरे प्रश्न पत्र को देखिए, समझिए कि कहाँ से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किस तरह के प्रश्न जो है पूछे जाएंगे आपसे आने वाले टाइम में, यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा 2018 में। तो चलिए देखते हैं प्रीवियस ईयर का प्रश्न पत्र। परीक्षा है उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक मृतक आश्रित नागरिक पुलिस परीक्षा, जिसको कि आम भाषा में यूपी नागरिक पुलिस परीक्षा भी कहा जाता है। 2016 का प्रश्न पत्र है, व्याख्या सहित जो है सोल्ड आउट जो है किया गया है और आपको जो है उपलब्ध कराया जा रहा है taiyari jeet ki चैनल के द्वारा। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बिल्कुल फ्री है, आपसे कभी भी कोई भी चार्जेस, कोई डोनेशन कुछ नहीं लिया जाएगा। घर बैठे जो है आपकी निःशुल्क तैयारी जो है कराई जाएगी और वो भी एकदम बेहतरीन तरीके से। तो पहला सेक्शन हिंदी है और हिंदी में देखिए 2016 के प्रश्न पत्र में क्या प्रश्न पूछा गया था। हिंदी रिक्त स्थान भाषा की उत्तराधिकारिणी है, तो यहाँ पे सही जवाब है संस्कृत। और इसकी व्याख्या आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं। कुल मिला के 160 प्रश्न है। इस सेक्शन में हम 80 प्रश्नों को देखेंगे और 80 प्रश्न जो है नेक्स्ट सेगमेंट में देखेंगे, जो कि इस वीडियो के एक से डेढ़ घंटे बाद चैनल द्वारा अपलोड कर दी जाएगी। दूसरा प्रश्न है 2016 का UP POLICE का, संसार की प्रमुख भाषाओं में हिंदी का स्थान क्या है? सही जवाब है दूसरा। व्याख्या आप देख सकते हैं। भाषा की मूल इकाई निम्न विकल्पों में से क्या है? तो सही जवाब है ध्वनि। चारपाई रिक्त स्थान शब्द है, क्या है? तो चारपाई जो है वो योग रूढ़ है। क्षण प्रभा का पर्यायवाची क्या होगा निम्न विकल्पों में से? सही जवाब है बिजली। जालक का तद्भव निम्न विकल्पों में से क्या होगा? झरोखा। व्याख्या आप पढ़ सकते हैं। तत्सम तद्भव पर विस्तार पूर्वक जो है मैंने वीडियोस बनाया हुआ है, काफ़ी हिट है, वो जा करके आप देख सकते हैं। जो लोग उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो लोग मेरे चैनल पर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, शुद्ध अशुद्ध तत्सम तद्भव के संदर्भ में वीडियोस प्लेलिस्ट में लगा दी जाएगी, जो यूपी प्लेलिस्ट के नाम से जो होगी, UP POLICE प्लेलिस्ट के उस प्लेलिस्ट में जा करके आप सभी वीडियोस को चेक कर सकते हैं। संश्लेषण का विलोम क्या होगा? विश्लेषण। व्याख्या देख सकते हैं। क्रिया का मूल रूप क्या होता है? ढी धातु। फिसलन रिक्त स्थान है तो क्या है? भाववाचक संज्ञा। क्वेश्चन नंबर दस, लाला का अन्य लिंग रूप निम्न में से क्या होगा? तो वो होगा ललाइन बी, यानी कि ऑप्शन बी, लाला का स्त्रीलिंग जो होगा वो ललाइन होगा। और व्याख्या आप देख सकते हैं, ई का बड़ा का बड़ी, छोटा का छोटी, उसी तरह से योगा का योगिनी, कमल का कमलिनी। और आपको ये भी ध्यान देना है कि शुद्ध अशुद्ध के संदर्भ में किस तरह से ये लिखा जाएगा। योगिनी इस तरह से लिखा जाएगा, कमलिनी इस तरह से। गायक का अन्य लिंग रूप क्या होगा? गायिका। सही रूप क्या है इनमें से, यानी कि शुद्ध अशुद्ध पूछा गया है, इसको जो ही सेंटेंस में सही रूप लिख दिया गया है। तो वर्तनी के दृष्टि से शुद्ध है साहित्यिक, इस तरह से लिखा जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, सही रूप बताना है आपको, तो सही रूप है ऑप्शन सी, तेरहवें का सी है इकट्ठा, आप देख सकते हैं। कनिष्ठ इस तरह से लिखा जाएगा, कुष्ठ इस तरह से है और यथेष्ट जो है इस तरह से। सही वाक्य निम्न विकल्पों में से कौन सा है? तो ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बी है, आपका कृपा पत्र मिला। बाकी अन्य सभी जो वाक्य हैं वो गलत है, क्योंकि पत्र पुल्लिंग है, अतः सर्वनाम तथा सहायक क्रिया भी पुल्लिंग ही होगा। अंजर पंजर ढीले करना, तो पंद्रहवें का सही जवाब है सी, बुरी तरह मारना। सब्ज बाग दिखाना, सही जवाब होगा लालच देकर उल्लू बनाना।
पंछी पानी पीते हैं, इसका कर्मवाच्य रूप क्या होगा? ऑप्शन सी, पंछियों से पानी पिया जाता है। ठीक है, पंछियों से पानी पिया जाता है या फिर पंछियों द्वारा पानी पिया जाता है, इस तरह से भी अगर सेंटेंस होगा तो भी वो सर्वमान्य होगा। ठीक है, यहाँ पर जो विकल्प है उसमें पंछियों से है, तो पंछियों से पानी पिया जाता है। ठीक है, आगे व्याख्या आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं, इससे जो है आसानी रहती है। किसी भी परीक्षा के लिए पुराने प्रश्न पत्रों का अवलोकन करना अति आवश्यक है। गलत शब्द को चुनना है, इसका सही जवाब है अठारहवें का ऑप्शन डी पराधीन। कलब जो है क्या है? तो कलब है हाथी का बच्चा। अर्क के लिए बेमेल शब्द पहचानना है, तो अर्क जो है वो है अंतर, यानी कि इसका जो है इससे कोई लेना देना नहीं है इन विकल्पों के संदर्भ में। सूर्य का पर्यायवाची आप देख सकते हैं और अर्क जो है वो अफन या काढ़ा भी होता है। रिपोर्ताज का संबंध किससे है? तो पत्रकारिता से। ठीक है, और जो रिपोर्ताज है वो फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। हिंदी के लिए अब तक प्राप्त ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है कुल कितने हैं? तो ये है ग्यारह, और ग्यारहवें जो है वो साहित्यकार महादेवी वर्मा जो है वो प्रथम है ज्ञानपीठ पुरस्कार के संदर्भ में। और केदारनाथ सिंह का भी हाल ही में निधन हुआ है उन्नीस मार्च को, और ये करंट के लिए आपका काफ़ी फेमस क्वेश्चन रहेगा क्योंकि ये उत्तर प्रदेश के बलिया ज़िले से संबंधित है। तो जो लोग UP POLICE भर्ती की तैयारी कर रहे हैं वो करंट के संदर्भ में एक क्वेश्चन को याद रखें। केदारनाथ सिंह उत्तर प्रदेश के बलिया से हैं और इनको दो हज़ार तेरह का प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अभी हाल ही में वर्ष दो हज़ार सत्रह का ज्ञानपीठ पुरस्कार जो मिला है वो है कृष्णा सोबती, जो कि हिंदी की ग्यारहवीं जो है साहित्यकार हैं। ठीक है, इनमें से ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता नहीं है, तो सही है कमलेश्वर। ये करंट का क्वेश्चन है, देखिए जो पूछा गया है, और इसी तरह से प्रश्न जो है आपको आएगा। तो कृष्णा सोबती का नाम याद कर लीजिए। फूलसी सुकोमल मृदु भावमयी देवयानी कच के बिना ना जी सकेगी यह निश्चित है। तो इसमें जो है अलंकार बताना है आपको, और वो है उपमा अलंकार। ठीक है, उपमा अलंकार जब भिन्न पहचान सा सी से पदार्थों का सादृश्य प्रतिपादन किया जाए तो उपमा अलंकार होता है। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि स्लेपर आतप परयो प्रभात। इसमें जो अलंकार पूछा है वो होगा उत्प्रेक्षा अलंकार। आप व्याख्या पढ़ सकते हैं। रासोचरित काव्य है और उसकी रचना रासक शैली में हुई है, यह कथन है, आपके सामने विकल्प है। सही जवाब है ऑप्शन ए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हीरामुन सुआ का उल्लेख आता है पद्मावत में। सूरदास के गुरु कौन थे? जीके का क्वेश्चन है। सही जवाब है वल्लभाचार्य।
बरियां बीती बल गया अस बुरा कमाया, हरिजिन छाड़े हाथ थे दिन नेड़ा आया। और प्रस्तुत प्रस्तुत पंक्ति जो है कबीरदास जी की है। एक क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। जो धनी भूत पीड़ा थी मस्तक में स्मृति सी छाई, दुर्दिन में आंसू बनकर वह आज बरसने आई। सही जवाब है ऑप्शन ए श्लेष। ध्यान दीजिएगा, जो प्रश्न ना आते हो उसे छोड़ देना ही बेहतर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस, अंग्रेजी के रोमांटिसिज्म के लिए हिंदी में क्या शब्द है? तो वो है स्वच्छंदतावाद। व्याख्या आप देख सकते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार पतंजी की कृति है चिदम्बरा। भारत में मार्क्सवादी चिंतन परंपरा और समालोचना के लिए समर्थ प्रवक्ता है डॉक्टर रामविलास शर्मा। ध्यान दीजिएगा, ये वर्ष 2016 उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा है, नागरिक पुलिस परीक्षा। हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब मिला? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। भारतेंदु युग की समय सीमा है ऑप्शन ए 1865 से 1900। व्याख्या आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 36, हिंदी रेखा चित्र का विकास रिक्त स्थान के बाद हुआ 1936 के बाद। अब हिंदी में जो अगले प्रश्न है वो परिच्छेद के रूप में पूछे गए थे UP POLICE में 2016 के संदर्भ में। तो ये पैराग्राफ है, वीडियो को रोक करके आप पढ़ सकते हैं। अब इसके ऊपर जो आधारित जो प्रश्न है वो ये है, देश अधिक सिक्का कब जारी करता है? तो सही जवाब है सी, देश में युद्ध जैसी गंभीर परिस्थिति हो। तो इस तरह के जो प्रश्न है वो मेनली बेस्ड होते हैं पैराग्राफ पे। मुद्रास्फीति क्या है? तो कृत्रिम रूप से मुद्रा के प्रचलन का बढ़ना। पैसों के खर्च का हिसाब रखना सरकार को कब मुश्किल हो जाता है? योद्धाओं और विशेषज्ञों को तैयार करने में और बाहर से चीज़ें मंगवाने में। पैराग्राफ पर बेस्ड क्वेश्चन है, दिया गया परिच्छेद पर आधारित है अर्थशास्त्र पर। यहाँ पर आपका शुरू हो रहा है भाग दो, सामान्य ज्ञान, जनरल नॉलेज। पहला प्रश्न यानी कि क्वेश्चन नंबर इकतालीस, उत्तर प्रदेश का निम्न में से कौन सा मुख्य शास्त्रीय नृत्य जो है किस प्रकार का, काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, वो है कथक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्याख्या पढ़ सकते हैं। उत्तर प्रदेश में कितने प्रशासकीय मंडल है? तो जवाब है ए अठारह। निम्न में से कौन सा महासागर विश्व में अत्यधिक बड़ा है? जवाब है पैसिफिक, जिसको कि प्रशांत महासागर भी कहा जाता है, और यहीं पर है मैरियाना ट्रेंच, जो सबसे गहरा जो है भाग है पृथ्वी का। पुनर्गठित योजना आयोग का नया नाम क्या है? सही जवाब है नीति आयोग। 2015 में गठित किया गया था मंत्रिमंडल के संवेदन से। क्वेश्चन नंबर 45, यदि 750 ग्राम वजन का एक पत्थर एक ग्राम पर सीसी की घनता वाले पानी में डुबोने से वह केवल 500 ग्राम में पाया जाता है तो उस पत्थर का विस्तार क्या होगा? सही जवाब है ऑप्शन ए। व्याख्या आप देख सकते हैं। थॉट्स एंड रिफ्लेक्शन के लेखक कौन है? प्रणब मुखर्जी। करंट का क्वेश्चन, बर्लिन इस देश की राजधानी है। बर्लिन जो है वो जर्मनी की राजधानी है।
हाल ही में निम्न में से किसे शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया? सही जवाब है उड़ीसा का। और ये करंट का क्वेश्चन था उस समय, वर्ष 2016 का जो है UP POLICE का जो है एग्ज़ाम है और वही हम देख रहे हैं इस समय। क्वेश्चन नंबर उनचास, करंट का क्वेश्चन, कौन सा देश दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन का सदस्य नहीं है? सही जवाब है म्यांमार। एफडीआई का विस्तारित रूप क्या होगा? सही जवाब है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। विश्व तंबाकू रहित दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही जवाब है इकतीस मई और इसकी थीम थी 2016 के लिए get ready for plain packaging. Maitri express Bharat ने किस जगह से शुरू की? करंट का क्वेश्चन, सही जवाब है ढाका। क्वेश्चन नंबर तिरपन, विद्यमान फाइल नए नाम से या नई जगह पर सेवा करने के लिए रिक्त स्थान कमांड का उपयोग करना जरूरी है। सही जवाब है सेव एज। कंप्यूटर का क्वेश्चन, ऊर्जा से भरपूर प्रकाश के एलईडी, यह वर्तमान तकनीक है, एलईडी का विस्तारित रूप क्या होगा? सही जवाब है light emitting diode. Reliance Industries के अध्यक्ष और कार्यकारी निदेशक कौन है? करंट का क्वेश्चन उस समय का। सही जवाब है मुकेश अंबानी। बम्बई और ठाणे के बीच किस साल पहली रेलवे लाइन बिछाई गई? सही जवाब है अठारह सौ तिरपन में। व्याख्या आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक करके। A thing of beauty is a joy for ever, यह वाक्य किसने लिखा है? सही जवाब है जॉन कीट्स ने। क्वेश्चन नंबर अंठावन, साधारण स्वास्थ्य वाले व्यक्ति के लिए प्रतिदिन इसकी ज़रूरत होती है। सही जवाब है ऑप्शन ए एक हज़ार से अट्ठारह सौ कैलोरीज। भारत में अत्यधिक नारियल उत्पादन करने वाला राज्य निम्न विकल्पों में से कौन है? सही जवाब है केरल। व्याख्या पढ़ सकते हैं आप, कौन सा राज्य जो है प्रथम है फसल उत्पादन के संदर्भ में, व्याख्या जो है इंपॉर्टेंट रहेगी। 2016 की भारत की वर्तमान जनसंख्या कितनी है? सही जवाब है 132 करोड़। करंट का क्वेश्चन 2016 के संदर्भ में पूछा गया। दूसरे बाजीराव का दत्तक पुत्र नाना साहेब को मराठों का शासक मानने से निम्न में से किसने इनकार किया? सही जवाब है डलहौजी ने। व्याख्या आपके सामने है, वीडियो को रोक करके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन, चौरी चौरा घटना जो कि गोरखपुर के पास जो है हुई थी, 5 फरवरी 1922 को हुई थी, यानी कि ऑप्शन बी। व्याख्या आप देख सकते हैं वीडियो को रोक करके। गोरखपुर जिले का एक गांव चोरा चोरी, 5 फरवरी 1922 को जो है ये घटना घटित हुई। भारत में स्वास्थ्य मोर्चे पर 5 के तहत मृत्यु दर क्या है? उनचास, ऑप्शन सी। वित्तीय वर्ष 2016-17 में 26/2/2016 के दिन प्रस्तुत किए गए 2015-16 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था में रिक्त स्थान के बीच वृद्धि की अपेक्षा है। सही जवाब है सात से साढ़े सात, मतलब सात दशमलव पचहत्तर प्रतिशत के आसपास करंट का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ जो करंट का क्वेश्चन है, चार तीन दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन पूछा गया था। सही जवाब है सेतु भारतम। दूसरे चंद्रगुप्त यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय की बात हो रही है, कि कार्यकाल में निम्न में से किसने भारत का दौरा किया था? सही जवाब है फाहियान ने। व्याख्या आप पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, किस पद के संक्षिप्त रूप से वाहन का नाम जीप रखा गया? सही जवाब है जनरल पर्पस। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा? सही जवाब है बाल गंगाधर तिलक ने। व्याख्या पढ़ सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव किस राजनीतिक दल से संबंधित है? करंट का क्वेश्चन पूछा गया, समाजवादी पार्टी। वन नाशक से निम्न में से क्या होता है? भूक्षरण होता है। विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया गया? तो ये पाँच जून को मनाया गया। और अभी हाल ही में जो एग्ज़ाम हुआ था आर ओ आर ओ में, इसमें थीम पूछी गई, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। भारत में गन्ने के उत्पादन का सबसे बड़ा राज्य क्या कौन है? उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, भारत में से निम्न में से किसका अधिकतम निर्यात होता है? सही जवाब है पेट्रोलियम उत्पाद का। एफडीआई अपने साथ शेयर पूंजी लाता है, लेकिन यह नहीं लाता क्या? हथियार और गोला बारूद। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी के पितामह किसे कहा जाता है? नारायण मूर्ति को। उत्तर प्रदेश का राज्य पशु कौन है? सही जवाब है बारहसिंगा। पक्षी है सारस या क्रौंच। राजकीय वृक्ष है अशोक और राजकीय पुष्प है पलास। उत्तर प्रदेश सरकार के राजस्व मंत्री कौन है? सही जवाब है शिवपाल सिंह यादव। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? सही जवाब है लखीमपुर खीरी। व्याख्या पढ़ सकते हैं। ईमेल का पूर्ण रूप क्या है? सही जवाब है इलेक्ट्रॉनिक ईमेल। व्याख्या को जरूर पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी, सामान्य इनपुट स्ट्रीम से पूर्णांक डेटा निवेश करने के लिए उपयोग में आने वाली स्कैनर क्लॉयड की पद्धति क्या है? सही जवाब है बाइट स्ट्रीम। तो यहाँ पर 80 प्रश्न कंप्लीट हुए। हमने दो सेक्शन देखे, हिंदी और सामान्य ज्ञान, और बचा है संख्यात्मक एवं मानसिकता और भाग चार तार्किक परीक्षा। तो अगले 80 प्रश्न जो है नेक्स्ट सेगमेंट में देखेंगे, जो कि इस वीडियो के दो घंटे बाद जो है अपलोड कर दी जाएगी चैनल द्वारा। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताएं। UP POLICE की जो है विस्तार पूर्वक तैयारी कराई जाएगी। पहले हम पुराने प्रश्न पत्रों को देख लें जल्दी से जल्दी, उसके बाद जो है विस्तार पूर्वक जो है हर टॉपिक विशेष पर वीडियोस आएंगी। इसके अलावा जो है रेलवे ग्रुप डी की तैयारी, डी ट्रिपल एस बी की तैयारी और UP PCS L T grade teacher की भी तैयारी जो है चैनल द्वारा बिल्कुल निःशुल्क, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जाएगी। आपके घर बैठे तैयारी कराई जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में अधिक से अधिक शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।